नमस्ते दोस्तों सिक्षा विशालीनी में आपका स्वागत है कैसे हैं उमीद करते हूं बहुत अच्छे होंगे और जिन लोगों ने हमारे चैनल लाइक के सब्स्राइब ने किया है वो प्लीज कर दे तो दोस्तों आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो पढ़ने जा रहे हैं तो उसरजन तंत्र हम जो पढ़ने जा रहे हैं तो उससे पहले हम कुछ बात करते हैं जानते हैं उसरजन तंत्र के बारे में तो क्या है उसरजन तंत्र क्या है क्योंकि देखिए हमारे शरीर जो चल रहा है वो हमारे शरीर चल रहा है उर्जा से ठीक है और उस उर्जा को ल जब भी कोई क्रिया होती है इस दुनिया में घटना में जिन्दीगी में तो उसके कुछ अच्छी चीज़ें आती है उसमें से जो मैं चाहिए वो हमने ले लिया उसके बाद जो नहीं चाहिए होता है वो हमें बाहर हटाना होता है अगर हमने बाहर नहीं हटाया तो वो हमारे शरीर में रहे जाएगा और जब वो अत्यांति हानिकारत होता है तो क्या हुआ कि भोजन और आक्सेजन अंदर गई कोषिका ने उर्जा बना लिए उस उर्जा को तो शरीर ने काम में ले लिया लेकिन जो बच्य हुए पदार्थ है जो बेकार के पदार्थ है उन्हें हमें शरीर के बाहर फेकना है अब देखिए वो शरीर के बाहर फेकने के हमारे पास कुछ मैथड है सबसे पहले carbon dioxide हमारा बनता है बेकार का पदार्ट है जो हमें नहीं चाहिए तो वो हम दे देते हैं फैपड़ों को और फैपड़े उसे बाहर निकाल देते हैं हमें नहीं चाहिए इसके बाद कुछ और पदार्ट बन रहे हैं इन में से जितने भी याद रह जाए ठीक है billion है इस्टेरीड हारुन होते हैं तो जितना चाहिए उतना रख लेता है बाकी का जो extra बन जाता है या vitamins बिते मिनों किस पास IS का जाते है चाहितार के पास और यकरत बेजम देता है मल के साथ मतलब जो बड़ी आप जो होती है तो मल के साथ इनको बाहर निकालते हैं उसके साथ में ये बाहर निकल जाते हैं ये तीनों पदार निकल जाते हैं इसके बाद कुछ और पदार बनते हैं हमारे शरीर में जैसे नमक नमक मतलब बोले तो लवड तो लवड हो गया य हमें अपने शरीर से बाहर फेकना होता है, तो ये बाहर फेकने के लिए क्या करेंगे, देखिए, अब इसके बाद जो बचता है, वो हमें पढ़ना है उत्सरजन पंत्र में, इसके बाद बचता है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन के रूप में नहीं बचता है, नाइ्टो जनके योगिक बनते हैं और उन योगिकों को हमें शरीर से बाहर निकाल कर फेकना होता है ठीक है अब यह योगिक बनते हैं तीन तरीके से या तो यह बनेगा हमारा आमोनिया यह यह हमारा बनेगा यूरिया और यह फिर यह हमारा बनेगा यूरिक अमलग ठीक है तो अमोनिया जो बनता है हमारे शरीर में तो हमारे शरीर में नहीं बनता है कुछ-कुछ प्राणियों के शरीर में बनता है तो अमोनिया की क्या खास बात होती है कि अमोनिया जल में गुल पानी निरफ गुलाव से निरें ponusht, तो अजलquito पोर है ज होते हैं तो जल जीब जो पानी जे आपका जाता है इस बनेता है this ends to run up पानी आपके बार निकल जाते हो जीब जनल जीब के 27 एंडर पानी नियान जाता है il fine does not procedure तो यहाता है थोड़ा से इंपोर्टन क्यूं है यह बनता है इस तंधारी में इसहीं होता है यह तोड़ा पानी में खुल bisa सीहीं नहीं होता है इस तंधारी में भूडा रहने वाली मचलिया जल जी्जी मैंने हैं लेकिन समुदर में योरिक इमला भी छोलती है एक बाहर निकाला जाता है। ब्रक माधियम से याई कि ऺ भाहर इंट ठोशे करने पौदाएं। योरिक उमले को मुता हामें, क्वेस히 भी उखना रहन दो है, यह कभी भी वी यूरीन नहीं करते हैं तो यह क्या होता है जो फ़र घूलता है इससे ज्यादा कुछ नहीं है तो अपने को पढ़ना है में नियूरिया, या जी यूरिया यूर्य यूक्तपदार्थ है उनको शरी से बाहर कैसे निकालना है पदाट भार निकालने के लिए एक पूरा उत्सरजन तंत्र होता है अब उस उत्सरजन में चार चीज़ा होती है यानि कि अगर हम यहां पर बात करें तो इसके कितने भाग होंगे हमारे चार भाग पर भाग होती है पर भाग होगा, इक मैश झाल चाल चार भाग होता है भाग भाएंगी मुत्र लेजने वाए उसके बाद आता है मुत्रज जिसके अंधर मुत्र मुत्रमर्ग वह लिए चार भाह अब गोष्टिया कोई के समय हों चेजरी में कांव गश्मका सबहुते हैं अब कि समिकी हो मुष्चा सिंगे समय पार करती है तरह के बेखो एक समय होगि पेला छेश किसम चेज होगि एक सामपालल कि स्विश होगी जब कर चस्ताई आता है मुत्र मार्ग न जब कर सीट इससे अंसमें की प factory आसे साही है इजा डाधू है जरे काई पाधू है कि एसे सीट्रॉट एसां डाधू हुआ है वाई शे में कितने ब्रकों होते हैं दो अपनी गॉलाग्ट होता है उसके बाद क्या होता है यह गलते हम प्राइब निकल तो पाद करें अधर यहां पर उसका कुछ प्रोसेस होगी कुछ करिया होगी वहां से मुत्र यह अलग हो जाएगा रग्त यहीं से वापस नि जब मुत्र बाहर निकलेगा तो क्या निकले रहेंगी? यहां से दो मुत्र बाहर जोड़ा होगा और इसके अंदर छोड़ानी DR siq जब आर रहें सबीछे मुट्र बाहर रहले हको इस दो की घर," तो रहती है," तो यहां मुत्र बाहर रहती है than रहता है?" जब आपको लगता है कि प्रेशर मतलब बहुत चारा मूत्र कट्टा हो गया तो आपको महसूस होने लग जाता है और इस मूत्र मारगे के माध्यम से वह बाहर निकाल कर फेक दिया जाता है अब यहां पे ज़कियेगा मैंने पूला तकि यहां से रक्त आता है और यहां पे चान जाता है चानने की प्रोसेस होती है जब यह पे आता है तो आने के लिए यहां फरे दो रक्त नलिकाये होती है यह दिखे, रख्ट वाईनी आए, जो हमने पहले पढ़ी थी, रख्ट वाईनी आए, एक रख्ट वाईनी ऐसी होती है, जिसमें से अशुद रख्ट आता है, वो इसके अंदर एंटर कड़ गया, सब्सक्राइब करते हैं, मैं इसको, चुकि यह गंदा रख्ट है, इसलिए म निकलती है, यह दिजिए, यहां से निकलती है दूसरी बाली, तो दूसरी बाली कैसे निकलती है, इन सब को क्रॉस करके जाती है, यह दिखे, इसमें से क्या होगा, शुद रख्ट जाएगा, और बापस इसमें, यानि कि इसमें से रख्ट आ रहा है, और इसमें से रख्ट जा रहा है तो इसके अंदर हमारा है अशुद्ध और इसके अंदर है हमारा शुद्ध तो इसके अंदर शुद्ध रखत हो गया तो यहां तक गी तो यह संडचना है आप चाहें तो इनके नाम भी लिख लेजिए रख हो गया मुत्रवाहिनी मुत्रशे मुत्रमा अब ये जो जगे है जहां पर कि ये सारी मैं थोड़ से यहां रब करना चाहूंगी ताकि ये अपने को किलियर देख जाए यहां पर एक छोटी से खाच होती है खाच मतलब एक गड़ा जैसा होता है अब देखिए जब ये अंदर आ गए वो तो कोई बात नहीं है अब इसके अंदर की एक सन्रचना होती है जैसे यह होता है ना तर्बूज होता है ना तर्बूज तो तर्बूज में आपने देखा उपर ग्रीन कलर का छिलका होता है उसके अंदर वाइट कलर का एक सेफ जगे होती है ठीक है एक वाइट कलर की जगे होती है तो समझ लो प्रहिसों को उसी हो वानाशनी तो आपको कासे तो प्रह rape मॉट है ट्रहर AH έχει करेएपड़ी, उसलीर आपको किया वानाशनी काया नहीं नेफ्रों इस ब्रक की वह सबसे छोटी इकाई है जहां से रखतवास्तम में चाना जाता है अब हमारे यूरी था कभ् крैरीक, इसलिशंया पूस इपरецयर ईब टो किसषाem का नोय निया कानते है यूरा अबसे रही निया इसकहर अफि हमें पर चप्रूर को ना जब और एमसेम्वर्त कीति किना जाके का मुझा रहा है कि जब यह नेफरन च्छान देता है तो च्छानने के बाद हो सारा का सारा यह मुत्रवाईनी से निकल के इसमें चला जाता है दोस्तों यह वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा पर मैं नहीं चाहती कि आपको दो या तीन वीडियो में जाके मैं यह खतम करूँ यह हम एक ही वीडियो में खतम करेंगे थोड़ा सा पेशिंस रखियेगा अजसे अचाहती कि आपको अचाहती है यह रखिये तो यहां आपको बाए इस तरीके से नेफरम की संचना होती है भ़मेन संपुट अब चाय के चाय की छल्ली में चै केके में हैं तो पैन से आपने चाय डाली तो उपर क्या रह जाते है उसमें चाय पती रह जाती है नीचे चाय निकल जाती है वैसी समझो कि एक तरीके से चलनी है यह तो यह चलनी है इसमें रख्त की बहिनी आ गई और यह अपना पूरा रख्त यहां से छोड़ देंगी ये पूरा रक्त जब यहां छोड़ देंगी तो सारा का सारा रक्त किसके अंदर आजाएगा इसके अंदर आजाएगा लेकिन वो रक्त में आपका रक्त भी होगा बिल्कुल होगा ठीक है रक्त के अलाबा आपका यूरिया होगा बिल्कुल होगा यूरिया के अलाबा लवण होंगे लवण यानि की आयन कह सकते हो आप उनको तो ये सारी चीज़ है और थोड़ा बाद ग्लुकोज भी हो सकता है क्योंकि रख्त के अंदर हमेशे ग्लुकोज रहता ही है तो इसे बोलूंगे गिलो मेरूलस, अब क्या होता है कि जग गिलो मेरूलस में से सारा रक्त नीचे निकाल दिया तो ये रक्त भर गया है इसके अंदर भर गया तो इसके अंदर थ dabei ग्रुकोज, रक्त, यूरी और लवण, इसमें से क्या हुआ जब आगे बढ़ने लग जाता है तो बढ़ने लगता है तो समझो कि यहां छोटे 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 छेद बने हुए होते हैं तो क्या होता है यह छोटे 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 छेद में से रब्त शुद्र रब्त तो निकल निकल के इसमें बार आ जाता है देखो जहांए उसे चायपती ना निकल जाएगी इस चूटी बड़े होने चाहिए बाहर निकल नहीं डानिकलाई जिंहे, मैं बने रखल्मण बने करेए रखल को झाएखर छठ है ये बनाए मरे पीपकों नहीं सुझी आजए ऐ ढ़े जूठ बने होते हैं अब ये छेद इतने बड़े होते हैं कि इसमें से रक्त तो बाहर निकल जाता है लवण भी बाहर निकल जाता है ग्लुकोस भी बाहर निकल जाता है पर यूरिया बाहर नहीं निकल पाता तो वो यूरिया का रहा गया इसके अंदर और बागी सारी चीज़ा निकल गही बाहर, बाहर बहर होती हैं बाहीका हैं, ये वाली बाहीका हैं, रक्त बाहीका हैं, तो रक्त बाहीका हैं। तब तक सारा सारा रगत गलोकोस ऍचंग और लास्ट में बच गया यूरिया और वो और वो लो चला जाता इस पैप के अंगर और ये पाइपबाद है मुत्रवाहिनी जो हमने ये जो बख्र बनाया था इसमें से जो बाहर निकाली थी वो मुत्रवाहिनी और यह सरकसार मुत्र भाहिने में यूरिया चला गया, इसके बाद मुत्राशन गोरे यहां से बाहर, तो यह I hope के समझ में आ गया हुगा, यह तीनों हमारे काम की चीज थी, sorry, यूरिया नहीं था, सिर्फ यूरिया को छोड़के बाकी यह तीनों चीज़ें यहां से बाहर नि इसलिए आज मैं बहुत आराम से समझा रही हूँ, समझ भी कोशिश करते रहना, एक चीज और बताऊंगे मैं आपको यहां पर, आपसे में एक चीज देखेगा जो हमने लास्ट वीडियो पड़ा था, तो उसमें हमने हिर्दय पड़ा था, तो हिर्दय में हमने एक अपव लेकिन फुक्पुष द्धमनी अपबाद थी इसमें हमा से अशुद हुआ शुद हान रहर था, वहां क्योंता तो हमारे समय डूद्ध उसमें रह रहर हुआ था मिर्द भुद्ध धमनी और ब्रक शिरा समय को तो होती है। आप ने देखना कि यहां पर इक हुआरा निकाल पाइर दो काई था जो किने आजा अशुद्रक्थ गांट तो बे रहता है ये पहोता दॉण तो तो आरे शुद्रक्थ गाना। जो कुछे शुद्रक्थ अरो जेते चन्न के बाहरा निकाल रहे Hm तो ब्रक शिरा चन्ने के बाद जो बचता है उसमें से निकलता है शुद्रत जिसमें प्रवाइत होता है उसे कहते है ब्रक शिरा ठीक है तो यह हमारा ब्रक शिरा हो गया तो यह अपवाद है एक यह अपवाद है और एक फुपुस दमनी और फुपुस सिरा अपवाद है तो आप नहीं निकलता है तो यह था हमारा उच्छर्जन तंद्र प्लीस बताएगा मुझे कैसा लगा और लाइक और सबस्ट्राइब जरूर किये जएगा बाए